हेलो एवरीवन, स्वागत है हमारे YouTube channel Titanium Academy में। मैं शिवम एक और आपके समक्ष इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आया हूं और आज का सेशन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस सेशन से आपको एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन को देखने को मिलेगा। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालिसिस किए होंगे तो जरूर देखे होंगे कि इंपॉर्टेंट जो भी Ranking और index होता है उससे आपको एक या दो क्वेश्चन देखने को जरूर मिलता है। इसलिए ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है और ये वीडियो थोड़ा सा अजीब टाइप का इसलिए क्योंकि ये फ्लक्चुएट होता है। तो आज के डेट तक मैंने जहां तक अगर मेरे हिसाब से मैं जो देखा हूं तो आज के डेट तक जो भी इंपॉर्टेंट Ranking है वो मैं सही डाला हूं, ठीक है। लेकिन उसके बाद अगर किसी भी तरह का अपडेशन होगा तो उसको, अ, कमेंट बॉक्स में पिन अप कर दिया जाता है। तो किसी भी तरह का रॉन्ग आंसर हो या फिर अपडेशन होता है उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर विजिट करें। उसके बाद भी आपके प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं किया जाता तब आप क्वेश्चन कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो वीडियो में बने रहिएगा। और एक चीज और मैं बता दूं, बहुत सारे क्वेश्चन, अ, बहुत सारे स्टूडेंट का मेरे पास मैसेज आ रहा है, डायरेक्ट मैसेज आता है कि आप, अ, कंटेंट अवेलेबल करा दीजिए current affairs का और कुछ, अ, क्वेश्चन वगैरह। तो मैं बता दूं कि एक ग्रुप है इस eight six seven four eight four one six one two, ठीक है। ये नंबर आप लोग नोट डाउन कर लेना, इस पे आप लोग मैसेज करना, आपको डायरेक्ट व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर दिया जाएगा। और इसके बाद आप व्हाट्सएप ग्रुप में मेरे से आपको नहीं मांगना है, ठीक है। वहां पर मेंबर्स काफी हैं, बहुत सारे एक्टिव मेंबर्स हैं। आपको उन मेंबर में किसी भी मेंबर से या फिर ओवरऑल मैसेज कर दीजिए और रिक्वेस्ट कीजिएगा कि मुझे प्रीवियस जितने भी कंटेंट है, जितने भी पीडीएफ है वो सारे अवेलेबल करा दीजिए, तो वहां पे आपके स्टूडेंट अवेलेबल करवा देंगे। साथ ही साथ अगर कोई डाउट क्लियरिंग करना है तो आपस में स्टूडेंट बातचीत करके यहाँ पर डाउट भी क्लियर करते हैं। तो ये आपके लिए एक अच्छा एक स्पेशल प्लेटफॉर्म मैं प्रोवाइड करा रहा हूं ताकि आप लोग एक दूसरे से बात कर अपना डाउट क्लियर करें। और एक जगह अगर मुझे कोई भी टॉपिक करंट वगैरह की कोई पीडीएफ देनी होती है या फिर इंस्टेंट न्यूज या फिर Daily current affairs, मैं सारा चीज इसी व्हाट्सएप ग्रुप में प्रोवाइड आपको करवा देता हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। देखिए पहला जो है वो है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट, ठीक है। World happiness report, world happiness report की बात किया जाए 2022 का, तो इसमें जो फर्स्ट रैंक है वो फिनलैंड है, सेकंड है डेनमार्क है, थर्ड है आइसलैंड है, ठीक है। और इसमें इंडिया को जो रैंक मिला है 136। और ये आपको ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसको, अ, रिलीज कौन करता है, तो इसको रिलीज किया जाता है, अ, United Nations Sustainable Development Solution Network द्वारा, ठीक है। इसके द्वारा इसे रिलीज किया जाता है। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप लोग नोट डाउन कर लेना। देखो अगर इसके, अगर इसका नोट्स तुम्हारे पास अवेलेबल नहीं है तो साथ ही साथ नोट्स बनाना शुरू कर दो, ठीक है। वीडियो को बाउंस कर करके नोट्स बनाओ, ठीक है। और इस वीडियो से आपको एक से दो क्वेश्चन एग्जाम में मिलेगा, यानी एक क्वेश्चन 4 मार्क्स के होते हैं तो टोटल आपको 4 से 8 मार्क्स देखने को मिलेगा। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का लॉ एंट्रेंस आपको, आपको डेट क्लियरेंस हो गया है, तो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी जितने भी एस्पिरेंट होंगे एक बार इसको गो थ्रू जरूर कर लेना, यहाँ से क्वेश्चन मिलेगा। और महाराष्ट्र कॉमन एंट्रेंस टेस्ट वाली आपका भी एंट्रेंस एग्जाम जल्दी है तो आप इसको भी आप लोग गो थ्रू कर लीजिएगा।
चलिए अगला जो है world press freedom index report, ठीक है। World press freedom index report में जो फर्स्ट पोजीशन है नॉर्वे, सेकंड पोजीशन है डेनमार्क और थर्ड पोजीशन है स्वीडन, ठीक है। और इसमें जो इंडिया का रैंक है 150 है, इंडिया का जो रैंक है 150, और इसको जो रिलीज किया जाता है वो reporting without reporter without border के द्वारा, ठीक है, रिपोर्टर विदाउट बॉर्डर के द्वारा। चलिए नेक्स्ट है, कुछ इसमें समझाने वाला कोई टॉपिक नहीं है, बस आपको ये फैक्ट है और फैक्ट और डेटा को आपको याद ही रखना होगा, इसके अलावा आपके पास कोई सॉल्यूशन है नहीं, ठीक है। आ, एक चीज और बोल दूं कि अगर पहली बार आप वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, और आप एंट्रेंस एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, क्योंकि current affairs static portion से रिलेटेड आपको सारे सॉल्यूशन आपको इस यूट्यूब चैनल से आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। इससे पहले मैं आपको एक चीज और बता दूं कि सेक्शनल current affairs पूरे एक साल का इसी वीडियो पे, इसी चैनल पे आपको उपलब्ध मिल जाएगा, आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको सात महीना और आठ महीना के आसपास यानी दिसंबर से लेकर जून और एक जुलाई, उसका भी जल्दी आपको वीडियो उपलब्ध हो जाएगा। एमसीक्यू फॉर्मेट में क्वेश्चन उपलब्ध है, ठीक है, और वहां से भी आप देख सकते हैं मंथली, नहीं तो मैराथन है चार घंटा का एक वीडियो, मैराथन चार घंटा का वीडियो आप डायरेक्ट उसको पूरा देख लो और उसका नोट्स बना लो, नहीं तो उसका पीडीएफ ग्रुप में मैं डाल दिया वहां पर किसी से ले लेना, तो आपके लिए बेहद रामबाण साबित हो सकता है। तो current affairs और Static GK से हर एक एग्जाम का एक रीढ़ का हड्डी होता है, तो इसको छोड़कर नहीं जाना है। जो भी current affairs सही से पढ़ता है उसका एंट्रेंस एग्जामिनेशन क्लियर हो ही जाता है। चलिए नेक्स्ट है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी ranking. तो इसमें जो फर्स्ट पे है वो है एमआईटी यूएसए, सेकंड है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी यूके, थर्ड है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी यूएसए। आपसे कहीं स्टैटिक में यह भी पूछ सकता है कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी कहां पर है, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी कहां है या फिर एमआईटी कहां है। बात करें इंडिया का तो इंडिया का इसमें बहुत बुरा हाल है, और इंडिया के आईआईएससी बेंगलोर जो इंडिया का फर्स्ट और ऑल ओवर वर्ल्ड की बात किया जाए तो 155 माने एक सौ पचपनवा रैंक इसको मिला है। तो इंडिया के लिए बहुत ही बुरी बात है, क्योंकि हमारे देश का एक पहला यूनिवर्सिटी जो है, भारत का फर्स्ट यूनिवर्सिटी टॉप पोजीशन पे जो रहता है वो वर्ल्ड में 155 रैंक पाता है, तो कहीं ना कहीं ये दुर्भाग्य की बात है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी index रिपोर्ट, ठीक है। तो इसमें जो है फर्स्ट पोजीशन है यूएसए का है, सेकंड है यूके और थर्ड है जर्मनी। इंडिया का इसमें रैंक है 43 और ये पब्लिश किया जाता है, ठीक है, यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के द्वारा, ठीक है। ये भी खास इंपॉर्टेंट है, किसके द्वारा रिलीज, देखो यहाँ पर या तो रिलीज होगा या तो पब्लिश होगा, मैं सारा जगह पब्लिश लिखा हूं तो अपने हिसाब से इसको समझ लेना है, ठीक है। तो इसको रिलीज किया गया यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा और इसमें फर्स्ट पोजीशन यूएसए। देखो कम से कम कुछ नहीं याद रखना है तो इसमें फर्स्ट पोजीशन पे कौन है ये याद रखो, ठीक है। और दूसरा चीज इसमें यह भी याद रखना है कि इंडिया का क्या रैंक है, ठीक है। कम से कम इंडिया का रैंक और फर्स्ट पोजीशन किसने पाया इतना आपको पता होना चाहिए। अगर इतना भी पता रखते हो तो सेकंड थर्ड अगर नहीं पता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है।
देखो हर एक साल ना लगभग लगभग सौ से डेढ़ सौ इंपॉर्टेंट मतलब अच्छे खासे जो है वो ranking रिलीज किया जाता है, लेकिन 100 से 150 उतना हमको पढ़ने की जरूरत नहीं है। जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है 15 से 20 है, ठीक है, मैं उसी को कवर कराया हूं। 20 से 21 आपको आज के डेट में, आज के वीडियो में आपको ranking मिलेगा, उस सबको आपको अपने टिप्स पर याद कर लेना, ठीक है, एकदम याद होना चाहिए टिप्स के साथ। नेक्स्ट है डेमोक्रेसी index. डेमोक्रेसी index की बात किया जाए तो डेमोक्रेसी index में फर्स्ट पोजीशन नॉर्वे, सेकंड है न्यूजीलैंड, थर्ड है फिनलैंड और इंडिया का इसमें भी बुरा हाल है, 46 पोजीशन पाया है। और ये रिलीज किया जाता है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा। और मॉक जो डेली आपको मॉक जो सॉल्व करवाया जाता है उसको जरूर सॉल्व करना, ठीक है। मॉक सॉल्व करने से आपको काफी क्वेश्चन आपको क्लियरेंस हो गए। मॉक में एक तो जो क्वेश्चन आपको करंट अफेयर से करवा दिया वो तो करवाया ही जाता है, साथ ही साथ एक चीज और करवाया जाता है कि जो भी प्रीवियस ईयर में अगर कोई एग्जाम आसपास हुआ है तो उसमें जो क्वेश्चन पूछे हैं तो उस लेवल का भी क्वेश्चन आपको यहाँ पर प्रैक्टिस कराया जाता है। तो मॉक डेली फॉलो करो, जब भी मैं वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन आपको मिल ही जाता है, व्हाट्सएप ग्रुप में मैं खुद नोटिफाई कर देता हूं। तो जरूरी है मॉक को फॉलो करो, मॉक अगर फॉलो करोगे तुम्हारा ये बूस्टर है, तुम्हारा मार्क्स को इंक्रीज कर देगा। चलिए नेक्स्ट है इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस index. बात करें इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस index का तो जो फर्स्ट पोजीशन है डेनमार्क, इसमें सेकंड पोजीशन जो पाया यूके और थर्ड है फिनलैंड। और इसमें इंडिया का जो रैंक है 180 है और ये रिलीज किया जाता है एल यूनिवर्सिटी और एक यूनिवर्सिटी और है कोलंबिया, ठीक है, एल एंड कोलंबिया यूनिवर्सिटी के द्वारा इसे रिलीज किया जाता है। चलिए नेक्स्ट है एशिया यूनिवर्सिटी ranking. बात करें एशिया के तो एशिया के यूनिवर्सिटी ranking में पहला है आ, सिंगु, आ, क्या नाम है इसका, सिंगुआ, ठीक है, सिंगुआ यूनिवर्सिटी जो है ये चाइना का जो फर्स्ट पोजीशन पे है और सेकंड है पेकिंग यूनिवर्सिटी, ये भी चाइना का ही है जो ये सेकंड पोजीशन है। इंडिया का जो रैंक है वो एशिया में भी फोर्टी सेकेंड रैंक है। तो आईआईएससी बेंगलोर जो भारत का पहला है वो इंडिया का इसमें फोर्टी सेकेंड रैंक है। तो कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि भारत की जो एजुकेशन सिस्टम है, एजुकेशन दुर्दशा वो काफी खराब है, ठीक है। अब तो कुछ ठीक भी हुआ है, जब से आपको ये डिजिटलाइजेशन का जमाना हुआ है तब से आपको कुछ हद तक भारत का जो एजुकेशन सिस्टम है अभी के डेट में जो बीच के 25 से 30 साल हुए तो वे काफी गड़बड़ थे, लेकिन अब थोड़े थोड़े सुधर रहे हैं, क्योंकि अब जो है लोग काफी चीज आपको जो गरीब परिवार के लोग हैं, फैमिली के लोग हैं, वो लोग ऑनलाइन पढ़ के फ्री ऑफ कॉस्ट भी अपने एजुकेशन को कंप्लीट कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं भारत की दुर्दशा बहुत ही खराब है ऐसे एजुकेशन सिस्टम में। बात करें ट्रेवल एंड टूरिज्म के development, travel tourism development index report, तो इसमें जो फर्स्ट पोजीशन है जापान, सेकंड पोजीशन यूएसए और थर्ड पोजीशन है स्पेन। इंडिया का इसमें 54 रैंक है और इसे जो रिलीज किया जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा रिलीज किया जाता है। और एक चीज और मैं वीडियो आपको दिया हूं रिलीज, ठीक है, जो भी रिलीज के लिए एक स्पेशल मैं वीडियो आपको डाला हूं, ये तो साथ ही साथ अगर है रिवीजन कराने के लिए आपको पढ़ा दे रहा हूं, लेकिन वहां पर एक स्पेशल वीडियो है वो उसको अगर नहीं देखे हो तो जाकर उसको देखो, उसके आपको वीडियो आपको मिल जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्लोबल जेंडर गैप index. तो ग्लोबल जेंडर गैप index में जो फर्स्ट पोजीशन पाया हुआ है आइसलैंड, सेकंड है फिनलैंड और थर्ड है नॉर्वे। ठीक है, थर्ड जो है वो है नॉर्वे। कहीं आपको ये याद रखना है आइसलैंड और इंडिया का जो रैंक है 135 रैंक है और इसको जो पब्लिश किया जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा इसे पब्लिश किया जाता है। चलिए, किसी भी तरह का अगर कोई त्रुटि होता है तो आपको कमेंट बॉक्स में उसको पिन कर दिया जाएगा, आपको हड़बड़ाने की दिक्कत नहीं है। ठीक है, ग्लोबल लिवेबिलिटी index के बारे में बात किया जाए तो ग्लोबल लिवेबिलिटी index रिपोर्ट में फर्स्ट पोजीशन है वियना, ठीक है, सिटी की बात हो रही है, दूसरा है कोपेनहेगन, थर्ड है ज्यूरिक। और भारत के तरफ से जो फर्स्ट पोजीशन है न्यू दिल्ली, इसका जो रैंक है 112 और इसको इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा रिलीज किया जाता है। ठीक है, हाँ, वो इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा इसे रिलीज किया जाता है। इतना आपको कम से कम पता होना चाहिए ग्लोबल लिवेबिलिटी index रिपोर्ट के बारे में। नेक्स्ट है हेनले पासपोर्ट index रिपोर्ट। ठीक है, हेनले पासपोर्ट index रिपोर्ट की बात किया जाए तो इसमें जो फर्स्ट पोजीशन है वो है जापान, सेकंड है सिंगापुर, थर्ड है साउथ कोरिया और इसमें इंडिया का जो रैंक है एटी सेवेंथ रैंक है, ये आपको पता होना चाहिए। और जापान इसमें फर्स्ट पोजीशन पे है और इसको आप लोग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना, इससे क्वेश्चन आपको डायरेक्ट बनने की संभावना है। नेक्स्ट है करप्शन परसेप्शन index. ठीक है, करप्शन परसेप्शन index की बात किया जाए तो फर्स्ट पोजीशन जो पाया वो न्यूजीलैंड, फिनलैंड और डेनमार्क तीनों है और इंडिया का जो इसमें रैंक है एटी फिफ्थ पोजीशन है। ठीक है, और इसको जो पब्लिश किया जाता है वो किया जाता है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा पब्लिश किया जाता है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल से रिलेटेड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में मैंने आपको वीडियो उपलब्ध कराया, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है ग्लोबल हंगर index में, तो इसमें इंडिया का रैंक है 101, ये आपको पता होना चाहिए। बात किया जाए टॉप पॉल्यूटेड सिटीज, तो टॉप पॉल्यूटेड सिटीज में भारत का भिवाड़ी राजस्थान पहले नंबर पे है, गाजियाबाद उत्तर प्रदेश दूसरे नंबर पे है और होतान चाइना तीसरे नंबर पे है। और इसमें वर्ल्ड मोस्ट पॉल्यूटेड कैपिटल क्या है? दिल्ली है। दिल्ली को वर्ल्ड मोस्ट पॉल्यूटेड कैपिटल के नाम से जाना गया है। देखो कल एक मैं क्वेश्चन आपको मॉक में कराया था जिसका क्वेश्चन करेक्ट आंसर क्या होगा? जयदेव होगा। ठीक है, तो मैंने जयदेव बोलकर जयप्पा टिक कर दिया था, लेकिन उसका आंसर जयदेव होगा। पिछले जो इसके जस्ट पहले जो वीडियो अपलोडेड आप उसमें जाकर चेक कर सकते हो, गीत गोविंद। नेक्स्ट है वर्ल्ड बेस्ट एयरपोर्ट। तो वर्ल्ड बेस्ट एयरपोर्ट की बात किया जाए तो इसमें तीन है। पहला हमाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो दोहा का है वो फर्स्ट पोजीशन पाया है। ठीक है, सेकंड है आपका टोक्यो टोक्यो हेनेडा। ठीक है, टोक्यो हेनेडा एयरपोर्ट जो है वो सेकंड पोजीशन है और चांगी, ठीक है, चांगी एयरपोर्ट सिंगापुर का थर्ड पोजीशन है। बात करें भारत का, तो भारत का जो फर्स्ट पे है वो उसका नाम है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट और ये कहां पर है? बेंगलुरु है और ये भारत का सबसे बेस्ट एयरपोर्ट माना जाता है। केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है? बेंगलुरु में। नेक्स्ट है noisiest city of the world. ठीक है, noisiest city of the world है जिसमें ढाका है, ढाका बांग्लादेश और मुरादाबाद इंडिया का है। ये फर्स्ट पे है ढाका और सेकंड है मुरादाबाद। और इसको जो रिलीज किया जाता है वो यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम के द्वारा किया जाता है। और यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम से रिलेटेड मैंने सारा इन्फॉर्मेशन आपको पहले ही बता के रखा हूं, तो मैं उसको दोबारा नहीं बताऊंगा।
चलिए नेक्स्ट है वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस index, ठीक है, वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस index 2022, इसमें फर्स्ट जो पोजीशन पाया है वह है डेनमार्क, ठीक है, पहली जो पोजीशन किसकी है, डेनमार्क की है, सेकंड है स्विट्जरलैंड और थर्ड जो है आपका वह है सिंगापुर। इसमें इंडिया का जो रैंक है 37 है और इसको जो रिलीज किया जाता है वो इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट डेवलपमेंट के द्वारा इसे रिलीज किया जाता है, काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है global peace index. Global peace index की बात किया जाए तो इसमें जो फर्स्ट पोजीशन है वो है आइसलैंड, ठीक है, ग्लोबल पीस index की बात किया जाए तो फर्स्ट पोजीशन है आइसलैंड है और इंडिया का इसमें वन थर्टी फिफ्थ रैंक है। ग्लोबल इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट की बात किया जाए तो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2021 इसको रिलीज किया जाए अंकटैड के द्वारा रिलीज किया जाता है। अंकटैड से रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दिया हूं। और इसमें जो फर्स्ट पोजीशन है टॉप पे वह यूएसए और इंडिया का जो रैंक है वो सेवेंथ पोजीशन है, दो और बचा हुआ है। पहला ट्वेंटी नंबर है ये state energy and climate index, ठीक है, state energy and climate index की बात किया जाए तो ये तीन तरीके से दिया था, पहले तो लार्जर स्टेट, दूसरा है स्मॉलर स्टेट और थर्ड है यूटी। लार्जर स्टेट में जो टॉप पाया वो गुजरात है, स्मॉलर स्टेट में ठीक है S T A T E S होता है, ठीक है, गोवा, और थर्ड हुआ यूटी में बात किया तो चंडीगढ़। इसको जो पब्लिश किया गया नीति आयोग, नीति आयोग से रिलेटेड एक स्पेशल वीडियो में मैंने आपको प्रोवाइड किया है, किया हूं, पाँच छह दिन पहले ही दिया हूं। तो नीति आयोग से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन उसमें आपको मिल जाएंगे, नहीं देखे हो तो जाकर गो थ्रू देखो, यहां से क्वेश्चन बनते हैं। और मैं जो बोल रहा हूं जहां पर गो थ्रू करने जरूर करना, क्योंकि वहां से question previous year previous year paper में बने हैं, मैं उसी को एनालिसिस करके मैं बताता हूं कि यहां से क्वेश्चन इस साल बन सकता है और इस साल ही तुम्हें ये चीज पढ़ के जाना चाहिए। अगला जो है Skoch state of governance index ranking में भारत के तरफ से जो पहला राज्य है, फर्स्ट पोजीशन जो राज्य पाया उसका नाम है आंध्र प्रदेश। तो ये रहा पूरा 21 index मैंने आपको जो रिलीज किया गया है 2021-22 में, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको बता दिया। इस इसके अलावा कुछ और जो Ranking वगैरह है वो आपको current affairs के सेशन में कंप्लीट करा दिया गया है। जो स्पेस इससे हट के कुछ और जो, जो इंपॉर्टेंट उतने नहीं है, जैसे कि हुरुन ग्लोबल जो रिच लिस्ट का वो सारा चीज बता दिया गया है। तो इस तरीके से सारा कुछ आपको current affairs वाले सेशन में मैंने बता दिया है। और current affairs के जो मैराथन है उसमें 3 या 4 क्वेश्चन मैंने गलत बताया था, तो उसको मैंने कमेंट बॉक्स में पिन करके उसे सही कर दिया हूं। तो जो स्टूडेंट बार बार मैसेज करते हैं कि सर ये गलत है गलत है, तो आपको पहले क्या करना है, कमेंट बॉक्स में जाकर उसे देखना है कि मैंने जो जो करेक्शन करवाया वो करेक्शन कर लो, उसके बाद तुम फिर से मुझे मैसेज करना। तो ठीक है, वीडियो हमारी कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल से पहली बार जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, जय हिंद।